विभाजन की वक्त बिच्डी बेहन 75 साल बाद मिली नमस्कार में हुरिश्मी पांडे और आप देख रही है हापर हल चल खास खबर आपको दिखा रही हैं लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज तुरंट कर लीजे और ब 75 वर्ष बात हुई सिक परिवार से सम्मंदित महिला जो अब मुम्ताज बीवी के नाम से जानी जाती है भारत पाकिस्तान विभाजन के समय हुई हिंसा के दौरान वहां बहुत छोटी थी तथा लोगों को वहां अपनी मा के शव के पास रोती हुई मिली थी एक व्यक्ति म मुहम्मद एकबाल तथा उसकी पत्नी अल्ला रखी ने उसे गोद ले लिया था दो वर्ष पहले जब मुहम्मद एकबाल की सेहत अच्छानक से खराब कोई तब उन्होंने बताया कि वहां उनकी बेटी नहीं बलकि किसी सिक परिवार से सम्मंदित है मुम्ताज बीवी के अनुसार उसने तथा उसके बेटी शहनवास ने सोशल मीडिया पर अपने परिवार के तलाश शुरू की तो पता चला कि उनका सारा परिवार भारत में जला पट्याला के गाउं स्तंदराना में जो देश के विभाजन के बाद यहां पर आकर बस गया था तब से दोनों पर शत्तर वर्ष बार एक बहन अपने भाईवों से मिल सकते बरहाल इस खबर को लेकर आपका क्या कुछ कहना है कमेंट में जरूर बताएं और ऐसी ही खबरों के लिए देखते रहीं आपका अपना चैनल हापुड हलचर